सुजानपुर बिधान सबाक शेतर के पटलांदर में सुजानपुर भाजबाद्वारा पंचायत प्रतिनीदी सम्मान समरों का आयोजन किया गया जिसमें हमेर पर जिले के नबनेर भाचित अध्यक्षप उपाध्यक्षों और सुजानपुर विकासकन के भाजबासमर्टित पंचायत परदान बह उपरदानों को पहली बार समानित किया गया जिसमें पूर्थ मुख्यमंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार धुमल ने बतोर मुख्य अतिती शिरकत की इस दोरान केंद्री बित राज्यमंत्री अनराग ठाकों ने कहा कि देश के विकास के लिए पंचाय उन्हें कहा कि पंचायतों में मंद्रेगा के माध्यम से बहुत अधिक काम करवाय जा सकते हैं उन्हें कहा कि 73,000 करोड रुपाई का बजट मंद्रेगा को सेंचिन किया गया है मंद्रेगा के माध्यम से हर गाउं के रास्तों को पक्का किया जाएगा सुजानपुर विजानसवाक्षेतर के नव निर्वाचित जिला परिशित के सिदसे बीडीसी के सिदसे परधान उपरधान आप सभी को दिल की गहराईयों से बहुत-बहुत बधाई और बहुत-बहुत शुब कामने ज़रा चाहता है भाई वरिंदर जी आप मंडल के अध्यक्ष हैं आपने कल जब कहा तो मैं तो अपना सभाग्य मानता हूं कि जिनको जनता ने चुनकर भेजा है और अपनी सेवा और इलाके के विकास के लिए चुना है पूरे परदेश में कहीं पर उनका सम्मान सबसे पहले कहीं पर हो रहा है तो सुजानपूर विधान सभाग्यों के सुजानपूर के लिए गरभ की बात है कि मुझे आपके दर्शन करने का मौका भी मिला आपसे मिलने का अफसर भी मिलेगा और हम सब मिलकर सुजानपूर को चाहमो की विकास करने के लिए अपने-पने कृत्रों में पूरे दिलो जान से लगेंगे काम करेंगे जो बीत किया सो बीत किया उससे जो सीखना वो सीख लेंगे लेकिन अब हमारे उपर जिम्मेदारी है अपने क्षेतर की, अपने इलाके की, अपने हिमाचल की, अपने हमिरपुर की, अपने सुजानपुर की विकास करने की और सही मायने में देखा जाए तो पंचाइती राज में आज जो संभावनाएं वो आज से साथ साल पहले इतनी नहीं थी अगर आप एलोकेशन और फंड्स का भी देखें तो कुल मिलाकर चौत्वें वित्ययोग में पंद्रवें वित्ययोग में अब भी हजारों करोड़ पे ग्रामीन विकास के लिए आता है और नरेंदर मोती जी की सरकार तो पहले दिन से ही कहा कि मेरी सरकार गाउं की है गरीब की है महिला की है मजदूर की है जवान की है नौजवान की है किसान की है और ग्रामीन क्षेतर में हमें अगर विकास करना है तो पंचायत के विरा नहीं हो सकता है आपका उसमें योगदन सबसे बड़ा है और मेरा अनुरोध आपसे रहेगा और मैं वरिंदर जी आपसे अनुरोध भी करूँगा हम प्रयास करेंगे कि जिला स्तर पर या फिर मंडल स्तर पर हो सके तो वहाँ पर भी एक बड़ा प्रिशिच्छन शिवर भी लगाएंगे कि कैसे योजना एक केंदर की किस-किस हैट पे पैसा आता है आप लोग कैसे उस स्कीम को बना सकते हैं कैसे लागू कर सकते हैं आपको किसी के ओपर निर्ब रहने की अवश्यक्ता नहीं है, आपको इन योजनाओं को भी अगर आप मंजूर करवा कर अपने लाखे में लाएंगे, तो अगले पांच वर्षों में एक एक परधान भी अपने अपने जेतर में कम से कम 10-10 कुरूर रुपे का काम करवा पाए अधिकतर बार ये दिखा जाता है कि जानकारी के अभाव में हम बहुत सारी योजनाओं का लाब नहीं उठा पाते हैं और कई बर प्रशिक्षन शिवर तीसरे साल में जलकर देना शुरू करते हैं जब बचता ही टाइम कम है तो हमारा प्रयास ये रहे कि पहले 6 महिनों के अंदर प्रशिक्षन शिवर खतम हो जाए सब को जानकारियां मिले हैं और कहीं न कहीं हमारे जो पूर में इन पदों पर रहे जिनको इन कामों की जानकारी है उनका उभ्योग भी इसमें किया जाए लोगों को जानकारी देने के लिए क्योंकि जो विधाय का पैसा आएगा सामसत का आएगा परदेश सरकार का आएगा वो और उसके लबा केंदर और प्रदेश की जो बाकी योजनाय है वो भी खर्चा होगा तो आपकी पंचाईतों में ही खर्चा होगा तो जिम्मेधारी आपके पर बहुत बड़ी है वहाँ पर आपको जो इनिशली जो दिक्कत आती है वो आपको बतानी बहुत आवश्यक है कई बार टेक्निकल स्टाफ नहीं होता कई पर मंजूरी नहीं हो पाती कई बार पैसा जादा होता हम उसको खर्चे नहीं कर पाते अगर मैं कहूं कि एक तरफ से कॉंग्रेस कहती थी कि मन्रे का हमला है लेकिन सचाई तो यह है कि उनकी सरकार के समय ज्यादा से ज्यादा खर्च भी हुआ तो तीस हजार क्रोड रुपया खर्च होता था और वो भी पूरा जंदा के पास नहीं जाता था उस समय नीचे के इस्तर पर उस पैसे को बड़े सिस्ट्रमेटिकली लूटने का काम किया जाता था और रिपोर्ट्स में लेकिन जब से नरेंदर मोदी जी की सरकार आई हमने जो सतर सालों में नहीं हुआ था वो करके दिया 43 क्रोड से जादा लोगों के पैंक खाते खुरवाए अधार कार दिया दुनिया में सबसे सस्ता मोबाइल का डेटा यानिके इंटरनेट के सुविदा आपको दी और जो कभी कॉंग्रेस के जवाने में केंदर से पैसा आता था लेकिन गरीब के खाते में नहीं आता था सिस्टम ही उसको खा जाता था आप देखिए मोदी जी ने वो करके दिखाया जो दुनिया के बड़े बड़े देश नहीं कर पाए इस आपदा के समय अमेरिका जैसे देश भी अपनी जनता के खाते में पैसा नी डाल पाई नरेंदर मोदी जी ने एक बटन दबाया 20 करोण महिलाओं के खाते में 31,000 करोड प्या आपदा के समय डाल था 15-1500 रुपे एक बहन को मिला बहीं इस मौके पर पूर्व मुक्यमंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार दुमल ने पंचायत प्रतिनीदियों को कहा कि जन से बग बिना किसी भेदवाओ के करनी चाहिए इसलिए पंचायत प्रतिनीदियों को विकास को महतब देना चाहिए और अपनी पंचायत में विकास के नए आयाम स्थाबित करने चाहिए और गौण का भिकास पंचायत करवासती है पहले पंचायत को एक शकायत होती थी कि एमारे पास श्रसादन नहीं है और इसी आदत के मारे आज भी कई पर्धान उपर्धान, पंच एमले एमपी के पास दर्खास लेके चले होते पैसा देदू उनसे ज्यादा तो आपके पास आने बाना है जो आएगा निच्चे तोर प्याव कराएगा एक बात का ध्यार रखना एक प्रभाव ऐसा जा रहा है कि रिजर्वेशन के कारण और अक्षिन के कारण अक्षर पुर्धार बदल जाता है और बदलने के डर से कई बार एजर्ड़ा बदल जाता है कि अगली बार तो उड़ा ही नहीं ज्यादा कस्ट करने की क्या जरूरत है मैं कहूंगा जितना भी समय मिले उसका फ्रते खशर जनसेवा में लगा दो विकास में लगा दो जो वकास आप करेंगे वह इत्यास आपके साथ पन जायेगा द्रेंळर जी धिरे धिरे कुच रोधम कर रहे थी काभाधे भी दो चीन मुला लिए भाही तूमरे आदे हवाने थे आदे दुमरे थे तुम भी बुला के सम्वारित कर देना इसलिए चाहे हमारे सम को बुला लेड़ा हम दो तिर की बादरी करते हैं इनी शब्दों के साथ आपका बहुत धन्यवाद